जय हिंद। आज हम बात करेंगे आरआरसी ग्रुप डी का सिलेबस के बारे में हम अध्ययन करेंगे आज। आज उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए आरआरसी ग्रुप डी का सिलेबस है, जिसमें दिया हुआ है जनरल साइंस, यानी साइंस का क्वेश्चन कितना होगा, पच्चीस नंबर का। मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स का क्वेश्चन कितना नंबर का होगा, पच्चीस। रीजनिंग का पच्चीस और जनरल अवेयरनेस और उसके साथ में करंट अफेयर दोनों मिलाकर बीस नंबर का होगा। टोटल कितना हुआ, सौ नंबर का क्वेश्चन होगा। टाइमिंग कितना देगा, नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटा। चलिए आज हम बात करेंगे कि करंट अफेयर का कौन कौन सा टॉपिक कहाँ कहाँ से हम अध्ययन करें, कौन कौन सा टॉपिक पढ़ें कि करंट अफेयर हम निकाल लें। तो हम कुछ टॉपिक लिख कर लाए हुए हैं, एकदम गहरे अध्ययन के द्वारा इसको लिखा गया है। आपको डाटा अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा कि ऐसे ऐसे डाटा के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और आप कमेंट बॉक्स में जो भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। चलिए हम टॉपिक पूरा अध्ययन करते हैं कि कौन कौन से टॉपिक हमको पढ़ना है और आप पढ़िएगा, इस तरह से फॉलो कीजिएगा तो मेरा वादा है कि आप रीजनिंग में कहीं मार नहीं खाइएगा। चलिए पहला है वर्तमान कैबिनेट मंत्री। जो वर्तमान लोकसभा चुनाव होता है उसके बाद कैबिनेट मंत्री बनकर आते हैं, बनते हैं, उनके बारे में अध्ययन कीजिएगा कौन प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं, आगे मतलब हर एक मंत्री के बारे में पढ़ लीजिएगा। और याद रखिएगा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट मंत्री होते हैं, जैसे जल संसाधन मंत्री, शिक्षा मंत्री, ये सब होता है ना, ये इंपॉर्टेंट होता है। विदेश मंत्री। उसके आगे है दिवस और थीम, जैसे पूछ दिया था कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाते हैं, अभी अभी क्वेश्चन एनटीपीसी में पूछा है। चलिए कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। अगला राज्यों के राजधानी पढ़िएगा और उसके राज्यपाल और मुख्यमंत्री, यानी जो नवीनतम बनकर आए हुए होंगे, अभी वर्तमान में होंगे, उस, उनको अध्ययन करना है। उसके आगे जो कुछ मोबाइल ऐप लॉन्च किया जाता है और पोर्टल लॉन्च किया जाता है उसको पढ़ लीजिएगा। उसके आगे नवीनतम सैन्य अभ्यास जो अभी हाल ही में छः महीने के आसपास जो सैन्य अभ्यास हुआ होगा उसको अध्ययन कीजिएगा। उसके आगे नवीनतम गठित जांच समितियाँ और आयोग, देखिए जो जांच समितियाँ नहीं होते सुप्रीम कोर्ट गठित करता है इस सब द्वारा, उसको अध्ययन कीजिएगा। उसके आगे है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जैसे W H O, W T O, U N O, U N, OPEC, इस सब के बारे में अध्ययन कीजिएगा, डिटेल से अध्ययन कीजिएगा। उसका फुल फॉर्म पूछ देता है, उसकी स्थापना पूछ देता है, उसके सदस्यों की संख्या पूछ देता है, उसमें कितने मेंबर हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप यूएन के बारे में पढ़ कर ही जाइएगा। यूएन के सदस्य कितने हैं, यूएन के अंग कितने हैं, यूएन में आधिकारिक भाषा कितनी है, ये सब पढ़ कर जाइएगा। उसके आगे है प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, कोप हुआ, जलवायु सम्मेलन हुआ, जो वर्चुअल सम्मेलन हुआ है अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो सब भी समझ पढ़ कर जाइएगा कौन सा सम्मेलन कब हुआ है, कहाँ हुआ है और कितने नंबर का सम्मेलन हुआ है, ये भी पूछता है। उसके आगे है भारत की जनगणना 2011 वाला जो जनगणना है उसको बार बार रिपीट कर रहा है, बार बार पूछ रहा है। अब आप बताइएगा कि जनगणना दिवस, सॉरी जन अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं, आप बताइएगा। अगला टॉपिक है लोकसभा चुनाव, जो वर्तमान में लोकसभा चुनाव हुआ होगा उसके बारे में थोड़ा डिटेल पढ़ लीजिएगा कि कौन सी पार्टी कितनी सीटें जीती है और अधिकतम सीटें जो जीती है उसके बारे में पूछ देता है, कितने नंबर का चुनाव है, इसके लोकसभा अध्यक्ष कौन है, ये सब पूछ देता है। अभी कोविड चल रहा है तो कोविड नाइन्टीन का टॉपिक के बारे में पढ़ लीजिएगा कि कोविड नाइन्टीन का नामकरण किसने दिया है, कोविड का उद्गम कहाँ से हुआ, कोविड है क्या। उसके आगे है नीति आयोग और जीएसटी के बारे में। देखिए नीति आयोग का पुराना नाम दूसरा था और अभी जीएसटी लॉन्च किया गया है और दोनों के बारे में अध्ययन कर लीजिएगा। आप बताइए कि नीति आयोग के पहले इसका नाम क्या था, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दीजिएगा। उसके आगे है केंद्र सरकार और राज्य सरकार की प्रमुख योजनाओं के बारे में अध्ययन कीजिएगा, जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना हो गया, श्रम योगी मानधन योजना हो गया, ऐसे ऐसे योजनाएं बहुत सारी आती है। उसके आगे है विभिन्न सूचकांक एवं रिपोर्ट, जैसे प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, हंगरी इंडेक्स, ये सब है, इसके बारे में अध्ययन कर लीजिएगा। उसके आगे है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। देखिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी सब इम्पोर्टेंट चैप्टर है, टॉपिक है, इससे हमारे एग्जाम में खासकर रेलवे में अधिक क्वेश्चन आता है। कौन सा क्रूज मिसाइल है, कौन सा बैलिस्टिक मिसाइल है, ये सब पूछता है, इनके बारे में अध्ययन कीजिएगा इस टॉपिक के बारे में। अगला है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, किसको कौन सा पुरस्कार मिला है, अभी के जो आगामी खेल हुआ है कब होने वाला है, ये भी पढ़ लीजिएगा। उसके आगे है पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ये सब जो सम्मान पदक दिया जाता है ये सब आप पढ़ लीजिएगा। उसके आगे है खेल परिदृश्य। खेल परिदृश्य का मतलब हुआ कि कौन सा आगामी खेल कब होगा, अभी जैसे वर्ल्ड कप हुआ है कितने नंबर का हुआ है, वर्ल्ड कप के बारे में डिटेल, टी ट्वेंटी के बारे में detail, Indian Premier League IPL के बारे में डिटेल पढ़िएगा। उसका अगला टॉपिक है नवीनतम पुस्तक एवं लेखक। अभी अभी जो पुस्तक लॉन्च किया गया है, जो सुर्खियों में है, जो पुरस्कार जीता हुआ है, उसके बारे में जरूर पढ़िएगा। अगला है लास्ट और इम्पोर्टेंट टॉपिक कि आरबीआई द्वारा जो जारी मौद्रिक नीति होती है इसके बारे में अध्ययन कीजिएगा। ऐसे ऐसे वीडियो और ऐसे ऐसे फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। जय हिंद।